So what's up guys, welcome to Techno Kailash. Guys आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप Google Adword की हेल्प से अपने वीडियोस को रैंक करवा सकते हैं और कम से कम पैसा लगाकर अपने वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज ला सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक ला सकते हैं, कस्टम कैंपेन कैसे क्रिएट कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो इसके लिए बने रहिए इस वीडियो पे अंत तक और साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा लें, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसे ही यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स की जानकारियाँ दी जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए फटाफट से ले चलते हैं हम आपको अपने डेस्कटॉप की स्क्रीन पे।
तो दोस्तों डेस्कटॉप पे आने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ पे सर्च करना है एडवर्ड। जैसे ही आप एडवर्ड सर्च करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आपको आ रहा है Google Adword इंडिया, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया गूगल एड का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर साइन इन और गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप पहले से यूजर हैं तो आपको यहाँ से साइन इन करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हैं तो आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है। इसके बाद I am not a robot पे क्लिक करके गेट ऑफर कोड पे क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि आपके नए एडवर्ड के अकाउंट में अगर आप दो हज़ार रुपये ऐड करेंगे तो साथ ही साथ Google Adword भी आपको दो हज़ार रुपये का कैशबैक देगा, जिसके जरिए आप चार हज़ार रुपये का कैंपेन क्रिएट कर सकते हैं। हालांकि मैं एडवर्ड का पहले से यूजर हूं तो सिंपली मुझे यहाँ से साइन इन करना है। जैसे ही आप साइन इन करेंगे आपके सामने एक नया गूगल एड का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है न्यू कैंपेन का, तो सिंपली आपको न्यू कैंपेन पे क्लिक करना है। जैसे आप न्यू कैंपेन पे क्लिक करेंगे आपके सामने Google Adword का एक नया इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जहां से आप मैनुअली अपने ऐड को कस्टमाइज कर सकते हैं। आप अपने ऐड पे कितना पैसा लगाना चाहते हैं इन सारी चीज़ों का डिटेल में भर सकते हैं। आपकी बजट कितना है, आप बजट में कितना व्यूज गेन करना चाहते हैं, इन सारी फीचर्स को आप यहाँ से कर सकते हैं। दोस्तों इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली आपको create a campaign without a goal audience पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कस्टम वीडियो कैंपेन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे ऐसे ही रहने देना है, स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो सिंपली आपको यहाँ से कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद नए ऐड का कैंपेन खुल के आ जाएगा। तो चलिए इसके लिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले आपको कैंपेन नेम का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसे आप जो भी नेम देना चाहते हैं अपने कैंपेन का वो दे सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे मैक्सिमम सीपीवी का ऑप्शन है, इसे आपको कोई भी छेड़खानी नहीं करना है। इसके नीचे आपको कैंपेन टोटल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे आप कैंपेन टोटल या फिर डेली का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कैंपेन टोटल ही रखता हूँ। कैंपेन टोटल का मतलब ये है कि आप कितने रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं और डेली का मतलब ये है कि आप डेली कितने रुपए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो चलिए मुझे यहाँ पे सौ रुपये का ऐड रन करना है, तो मैं यहाँ पे सौ रुपये डालता हूँ। इसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे स्टार्ट डेट का ऑप्शन दिया हुआ है, यानी कि ये जो ऐड है वो आज से शुरू होगा और इन डेट यहाँ पे आप मैन्युअली सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पे इन डेट थर्टी फर्स्ट अक्टूबर रखा है। तो देख सकते हैं मेरा सौ रुपये का टोटल कैंपेन है, तो पर डे मेरा बीस रुपया खर्च होगा, यानी कि पाँच दिन के लिए ये कैंपेन मैं बना रहा हूँ।
इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, नेटवर्क में आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे YouTube videos video partner at display network को डिसेबल कर देना है। इसके बाद इसे मिनिमाइज कर देना है। दोस्तों इसके बाद लोकेशंस का ऑप्शन दिया हुआ है, जहाँ से आप लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप अपने वीडियो को किस लोकेशन पे रैंक करवाना चाहते हैं। अब मान लीजिए आपकी वीडियो हिंदी में है तो हिंदी भाषी जो भी कंट्री है, बांग्लादेश, इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, उन सारे कंट्रीज को सेलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आप सिर्फ इंडिया रखना चाहते हैं तो सिर्फ इंडिया रख सकते हैं। इसके बाद स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है और नीचे लैंग्वेजेस का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। आपकी वीडियो हिंदी है तो आप हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, इंग्लिश है तो इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद ऑप्शन देखने को मिलेगा इन्वेंट्री टाइप का, तो इसको आपको कर देना है एक्सपेंडेड में। एक्सपेंडेड में करने के बाद नीचे आना है और यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सक्लूडेड लेवल्स एंड टाइप्स, तो इस पे आपको क्लिक करना है। इन दोनों को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद कंटेंट not at level को इसको अनटिक करना है। इसके बाद आपको रिलेटेड वीडियो वाले ऑप्शन को स्किप करना है। इसके नीचे एडिशनल सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कन्वर्सेशन को आपको छोड़ देना है। डिवाइसेस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से सेट स्पेसिफिक पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से आपको कंप्यूटर, टैबलेट और टीवी स्क्रीन को अनटिक कर देना है। इससे क्या होगा, आपकी वीडियो पे कम से कम पैसे में ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे। और आपको तो पता ही होगा कि जो भी यूट्यूब यूज़र हैं, 99% यूज़र जो है वो मोबाइल फ़ोन का यूज़ करते हैं, तो इसलिए आप अपने ऐड को सिर्फ मोबाइल फ़ोन में ही रन करें। इसके बाद फ्रिक्वेंटली कैपिंग है, तो यहाँ पे आपको टिक करना है और टिक करने के बाद कैप व्यू पर फ्रिक्वेंसी डालना है और यहाँ पे आपको एक डालना है और इसे पर डे रखना है। इसका मतलब ये है कि आपका जो ऐड है वो एक यूज़र को एक दिन में एक ही बार दिखाया जाए, बार बार उसे इरिटेट न किया जाए। इसके बाद शेड्यूल का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको छोड़ देना है। इसके बाद ऐड ग्रुप का नाम पूछ रहा है, तो यहाँ पे आपको ऐड ग्रुप जो भी नाम देना चाहते हैं मैनुअली वो दे सकते हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पे ऐड ग्रुप डाल दिया है। इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, जहाँ पे आपको डेमोग्राफिक का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आप सब कुछ कस्टमाइज कर सकते हैं कि आप मेल या फीमेल को दिखाना चाहते हैं, किस एज के मेल या फीमेल को दिखाना चाहते हैं, इन सारी चीज़ों को आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। हालांकि मुझे इसमें कोई करेक्शन नहीं करना है, इसलिए मैं इसे मिनिमाइज कर देता हूँ। इसके बाद ऑडियंस सेगमेंट का ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप अपने ऑडियंस को टारगेट करेंगे, मतलब आपकी जो वीडियो है वो किस कैटेगरी के लोगों तक पहुँचानी है। अब मान लीजिए मेरी जो वीडियो होगी वो टेक से रिलेटेड होगी, तो यहाँ पे सिंपली मैं technology, mobile phone, social media और मोबाइल से सेलेक्ट कर लूँगा। इसको सेलेक्ट करने के बाद इसको आपको मिनिमाइज कर देना है। आपका जो ऐड है वो जिस कैटेगरी के हिसाब से है उसको आप यहाँ पे सर्च करके सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसको भी मैं मिनिमाइज करता हूँ। इसके बाद कीवर्ड, टॉपिक और प्लेसमेंट का ऑप्शन है। अगर आप इन सब चीज़ों को कस्टमाइज़ करेंगे तो आपकी जो वीडियो है वो स्पेसिफिक जिस वीडियो के नीचे आप दिखाना चाहते हैं वहाँ पे दिखाएगा, लेकिन यहाँ पे आपकी जो बिड रेट है वो बढ़ जाएगी और आप ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करके बहुत ही कम ऐड गेन कर पाएंगे, इसलिए इसको आप कभी भी सेलेक्ट ना करें।
इसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे मैक्सिमम सीपीवी बिड का ऑप्शन दिया है, तो यहाँ पे आपको भरना है जीरो पॉइंट जीरो फाइव। मान लीजिए यहाँ पे मैंने बिडिंग में जीरो पॉइंट जीरो फाइव पैसे डाले हैं, तो अगर वीडियो ज़्यादा चल रही है तो आप इसे कम कर सकते हैं। दोस्तों इसके नीचे आपको क्रिएट your video ad का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इसमें आना है। यहाँ से आप यूट्यूब में सर्च करके भी अपनी वीडियोज़ को ला सकते हैं या फिर आप अपने वीडियो का लिंक भी डाल के यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे एक वीडियो सर्च कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैंने वीडियो सेलेक्ट कर लिया है। वीडियो सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे वीडियो डिस्कवरी ऐड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन लिखना है, जो भी आप हेडलाइन अपने ऐड पे देना चाहते हैं, और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखना है, डिस्क्रिप्शन लिखना है और नीचे ऐड नेम का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप जो भी नाम देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। दोस्तों हेडलाइन और डिस्क्रिप्शन डालते समय हमेशा ध्यान रखें कि यहाँ पे किसी भी ब्रांड का नेम नहीं होना चाहिए, जैसे यूट्यूब, इंस्टाग्राम, एयरटेल, वोडाफोन, कोई भी ब्रांडिंग का नेम नहीं होना चाहिए। जैसे मुझे डालना है सिम कार्ड से रिलेटेड वीडियो है, तो मैं यहाँ पे डालूंगा सिम कार्ड ओनर डिटेल्स। ये चीज़ें मैंने टाइटल में डाल दिया है, तो मैं इसे डिस्क्रिप्शन में भी सेम रखना चाहता हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको रख देता हूँ। इसके बाद ऐड नेम में आप जो भी डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं, अदरवाइज इसको ऐसे ही रहने देंगे। इसके बाद आपको सिंपली क्रिएट कैंपेन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्रिएट कैंपेन पे क्लिक करेंगे आपके सामने अगला जो पेज है वो खुल के आ जाएगा। आपको सिंपली कंटिन्यू टू कैंपेन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जो ऐड है वो एडवर्ड पे सबमिट हो जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा वेट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो ऐड है वो एडवर्ड को फॉरवर्ड कर दिया गया है। यहाँ पे नॉट एलिजिबल दिखा रहा है और कैंपेन पेंडिंग दिखा रहा है, यानी कि आपने जो ऐड सेलेक्ट किया है ये एडवर्ड के पास जाएगा और वो उसके जो एक्सपर्ट हैं वो इसका मैनुअली रिव्यू करेंगे। इसके बाद इसको अप्रूव कर देंगे, जिसके बाद आपका ऐड रन करना शुरू हो जाएगा। दोस्तों नॉर्मली इसमें चार से पाँच घंटे का प्रोसेस लगता है, कभी-कभी इसमें चौबीस घंटे भी लग जाते हैं, तो इसको थोड़ा सा वेट करें। इसके बाद आपका ऐड ऑटोमेटिक रन करना शुरू हो जाएगा।
तो दोस्तों आशा करते हैं आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।